Hello friends, this is Anurag Thakur and I welcome you all to my YouTube channel. तो यार आज की ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक पे है। In this video I am specially covering top 10 NITs and specially उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको यार सीएससी ब्रांच चाहिए होती है। Top 10 NITs में मिनिमम कितने मार्क्स में आपको मिल सकती है, किसी पर्टिकुलर एनआईटी में कितने मिनिमम मार्क्स चाहिए फॉर सीएससी ब्रांच, इस वीडियो में हाँ, आज हम यही डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना एंड साथ ही साथ अगर आप चैनल पर नए हो इस तरीके के कंटेंट को रेगुलर कंज्यूम करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो एनआईटीज़ में हम जब भी बात करते हैं तो सबसे पहला नाम जो आता है वो है NIT Trichy. No doubt one of the best NIT हम नहीं बोल सकते हैं, दी बेस्ट एनआईटी करंटली। बहुत सारे स्टूडेंट्स आप देख सकते हो कि आईआईटी को छोड़ के भी जाते हैं, अगर टॉप 5 आईआईटीज़ ना मिले या फिर किसी आईआईटी में उनको प्रेफर्ड ब्रांचेस ना मिले तो वो छोड़ के वो nit trichy जाते हैं। कैंपस की अगर हम बात करें तो 800 एकर्स में इसका कैंपस फैला हुआ है। मार्क्स अगर हम बात करें मैं मिनिमम मार्क्स 236 टू 270 मार्क्स आपको लाने होंगे in JEE mains, out of 300 यहाँ पे बात हो रही है, तो आपको nit trichy मिलने के चांसेस हैं। अब आप देख सकते हो 270 मार्क्स का मतलब होता है जिस बच्चे ने 270 मार्क्स में nit trichy लिया है इसका मतलब डेफिनेटली उसने आईआईटी छोड़ के nit trichy को लिया है, याद रखना। उसके बाद जो सेकंड नंबर पे है वो है NIT Surathkal, located in Mangalore Karnataka. अगर हम कैंपस की बात करते हैं तो अप्रॉक्सीमेटली 295 एकर्स में इसका कैंपस हमें देखने को मिल जाता है। सीएसई में मिनिमम मार्क्स सेम रखो आप 236 टू 270 के बीच में अगर आप लाते हो तो हायर चांसेस है 99% चांस आप मानो nit Surathkal में आपको सीएसई मिल जाएगी। उसके बाद आती है एनआईटी वारंगल, 248 एकर्स में इसका कैंपस फैला हुआ है, लोकेटेड इन तेलंगाना। अगर हम सीएसई में मिनिमम मार्क्स की बात करें तो 214 टू 249 मार्क्स के बीच में आपको ये कॉलेज मिल जाएगी। उसके बाद जो आती है वो है NIT Calicut, located in Kerala. Campus की बात करें तो 296 एकर्स में इसका कैंपस फैला हुआ है एंड अगर हम सीएसई में मिनिमम मार्क्स की बात करें तो 196 टू 237 के बीच में आपको कहीं लाई करना होगा, तो हायर चांसेस है कि आपको ये कॉलेज सीएसई ब्रांच में मिल जाए। उसके बाद है एनआईटी राउरकेला। कैंपस की बात करें तो 1200 एकर्स में इसका कैंपस फैला हुआ है। स्पोर्ट्स फैकल्टी बहुत, स्पोर्ट्स फैसिलिटीज कॉलेज की बहुत अच्छी है। इसमें अगर हम सीएसई में मिनिमम मार्क्स की बात करें तो 126 से, अ, 164 के बीच में आप पे हायर चांसेस हैं कि यहाँ पे आपको सीएसई मिल जाएगी। And this college, uh, is a good college, decent college है ये एंड काफ़ी कम में आपको यहाँ पे सीएसई मिलता हुआ दिख रहा है। इस बीच में मैं आपको एक छोटी सी बात बता देता हूँ रिगार्डिंग फीस ऑफ एनआईटीज। ठीक है, एनआईटी की जो फीस होती है ऑन एन एवरेज अगर हम मान के चले तो 70,000 पर सेमेस्टर होती है, यानी कि 1,40,000 या आप 1.5 लाख के अप्रॉक्स मान सकते हो पर ईयर आपको फीस देखने को मिलती है। इसमें अगर आप एस सी, एस टी या फिर पी डब्ल्यू कैंडिडेट हो तो आपको 100% फी वेवर मिलता है। अगर आप जनरल कैंडिडेट हो और अगर आपकी पेरेंट्स की इनकम लेस देन 1 लाख है तो आपको 100% फी वेवर मिलता है। एंड अगर आप, अ, जनरल या फिर ओबीसी हो एंड अगर आपके पेरेंट की इनकम जो है एनुअल इनकम 1 लाख से 5 लाख के बीच में कहीं पे है तो आपकी जो फीस है वो वन थर्ड लगती है, ठीक है। तो अब आते हैं नेक्स्ट कॉलेज पे, NIT Nagpur. Located in Maharashtra. Campus area की बात करें तो 214 एकर्स में है इसका कैंपस। सीएससी में मिनिमम मार्क्स 182 टू 237, इसके बीच में आपको एनआईटी नागपुर मिलने के चांसेस काफी ज्यादा है, ठीक है। अगली जो कॉलेज है वो है एनआईटी दुर्गापुर। लोकेशन इसकी भी काफी अच्छी है। कैंपस एरिया 187 एकर्स में है। सीएससी में मिनिमम मार्क्स की बात करें तो 169 से 213 के बीच में अगर आपके जेईई मेंस में स्कोर रहते हैं तो इस कॉलेज में सीएससी मिलने के चांस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। मतलब आप मान सकते हो 90% से भी ज्यादा चांसेस हैं आपको इस मार्क्स में यहाँ पे सीएससी मिल जाएंगे। उसके बाद आता है एनआईटी जयपुर। लोकेशन जो है राजस्थान में है लोकेटेड ये कॉलेज। अगर हम सीएससी में मिनिमम मार्क्स की बात करें तो 194 से 217 के बीच में आपको ये कॉलेज आ, मिल जाएगी आ, अगर आप जेईई मेंस में इतना स्कोर कर रहे हो तो। उसके बाद आती है एनआईटी इलाहाबाद, कह सकते हैं NIT Prayagraj, located in UP. Campus area की बात करें तो 222 एकर्स में फैली हुई है इसकी कैंपस। सीएससी में मिनिमम मार्क्स 194 टू 237 वाले कैटेगरी में हम इसको भी रख सकते हैं। इसके बाद आती है एनआईटी कुरुक्षेत्र, लोकेशन है हरियाणा। इसके अगर हम कैंपस एरिया की बात करें तो 300 एकर्स में इसका कैंपस फैला हुआ है। एंड अगर हम सीएससी में मिनिमम मार्क्स की बात करते हैं तो 178 से 222 के बीच में अगर आप कहीं लाई करते हो तो आपको ये कॉलेज मिलने के पूरे पूरे चांसेस बनते हैं, ठीक है। तो यार ये थी एक मेरी इन्फॉर्मेशन, छोटी सी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग top 10 NITs जहां पे आप मिनिमम मार्क्स लाके सीएससी गेन कर सकते हो, सीएससी ले सकते हो। होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, अपने फ्रेंड्स तक जरूर शेयर करना। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लो जो भी इस चैनल पर नए हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।